नमो नमः, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Sanskrit Point पर। आज हम जिस विषय पर बात करेंगे वह है महाकवि कालिदास कृत मेघदूत के द्वितीय श्लोक का हिंदी अनुवाद। जैसे कि आप सभी जानते हैं, प्रथम हम पहले ही कर चुके हैं। चलिए ध्यान देते हैं द्वितीय श्लोक पर। तस्मिनाद्रौ कतिचिद अबला विप्रयुक्तः स कामी नीत्वा मासान कनकवल्य भ्रंश रिक्त प्रकोष्ठः आषाढ़स्य प्रथम दिवसे मेघम आश्लिष्ट सानुम व प्रक्रीड़ा परिणत गज प्रेक्षणीयम ददर्श। कहने का क्या तात्पर्य, देखिए ध्यान देते हैं। सबसे पहले यहाँ पे ध्यान देते हैं अबला विप्रयुक्त। अबला अर्थात प्रिया से विप्रयुक्त अर्थात वियुक्त, प्रिया से वियुक्त, कनकवल्य भ्रंश रिक्त प्रकोष्ठ। देखिए कनकवल्य अर्थात सोने से निर्मित कंगन के खिसक जाने से रिक्त कलाई प्रदेश वाले। आगे क्या कहा गया है, स अर्थात उस यक्ष ने, स किसके लिए है, यक्ष के लिए, उस यक्ष ने। आगे क्या कहा गया है, तस्मिनाद्रौ, तस्मिन उस पर्वत पर, कौन से पर्वत पर, रामगिरी पर्वत पर, मासान नित्वा कतिचित, कतिचित अर्थात कुछ, मासान अर्थात महीनों को नित्वा बिताकर, कुछ महीनों को नित्वा अर्थात व्यतीत करके बिताकर, आषाढ़स्य, आषाढ़स्य अर्थात आषाढ़ मास के प्रथम दिवसे अर्थात प्रथम दिन में, या आप कह सकते हैं प्रधान दिन में। आगे आश्लिष्ट सानुम, आश्लिष्ट सानुम से मतलब है यहाँ पे पर्वत के शिखर से संप्रक्त, पर्वत के शिखर से संप्रक्त। आगे क्या कहा गया, वह प्रक्रीड़ा परिणत गज प्रेक्षणीयम। कहने का क्या तात्पर्य है, वह प्रक्रीड़ा अर्थात टीले से मिट्टी उत्खनन करने वाले खेल में त्रियक रूप से दंत प्रहार करने वाले हाथी के समान दिखाई देने वाले मेघम मेघ को ददर्श अर्थात देखा। देखिए महाकवि कालिदास के कहने का क्या तात्पर्य है, तस्मिन् अद्रौ अर्थात उस रामगिरी पर्वत पर, कहाँ पर, रामगिरी पर्वत पर प्रिया से वियुक्त उस कामी यक्ष ने क्या, वो कामी यक्ष कैसा है, प्रिया से वियुक्त होने के कारण कैसा है, बहुत कमजोर है। कैसे पता चला बहुत कमजोर है, क्योंकि सोने का कंगन उसकी कलाई से खिसक जाने से रिक्त हो गई है उसकी कलाई, इससे हमें पता चला है कि वह कमजोर है। तो अपनी प्रिया से वियुक्त उस कामी यक्ष ने जिसकी जो जिसकी कलाई प्रदेश है वह कैसा है, सोने के कंगन के खिसक जाने से रिक्त कलाई प्रदेश वाला वह कामी यक्ष है, उसने कतिचित कुछ महीने बिताकर, याद रखिएगा कुछ कितने हैं, आठ महीने उसके बीत चुके हैं, आठ महीनों को बिताकर आषाढ़ मास के प्रथम दिन में अथवा प्रधान दिन में कैसे आश्लिष्ट सानुम अर्थात पर्वत शिखर से लगे हुए, पर्वत के शिखर से या फिर कह सकते हैं आप संप्रक्त, जो पर्वत शिखर से लगा हुआ है ऐसे मेघ को देखा है। जैसे ये पर्वत का शिखर है और यहाँ से लगा हुआ एक मेघ है, उसको देखा है। और वह, वह मेघ कैसा है? हाथी के समान है। और हाथी कैसा हाथी? जो टीले से मिट्टी, ये एक टीला है, इससे मिट्टी उखाड़ते रहते हैं अपने किससे? दंत प्रहार करके हाथी जो होते हैं वो मिट्टी उखाड़ते हैं और उन्हें इसमें उतना ही मज़ा आता है जितना छोटे बच्चे को खेलने में आता है। तो वह प्रक्रीड़ा करने वाले खेल में, अर्थात मिट्टी, टीले से मिट्टी उत्खनन करने वाले खेल में त्र्यक रूप से दंत प्रहार करने वाले हाथी के समान दिखाई देने वाले मेघ को देखा है। द्वितीय श्लोक में महाकवि कालिदास ने बताया है कि अभी तक तो वह सिर्फ एक पर्वत पर रह रहा था, राइट, रामगिरी पर्वत पर अकेला रह रहा था। उसने आठ महीने अपने बिता दिए हैं और आठ महीने के बाद जैसे ही आषाढ़ का पहला दिन आया है तो उसने मेघ को देखा है। ठीक है, यहाँ पर यह बताया गया है। उम्मीद करते हैं आपको हिंदी अनुवाद अच्छे से समझ में आया होगा। यदि कोई भी समस्या है तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।